हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका WordPress Theme चैनल में इस चैनल में हम different WordPress Theme के installation, demo import और उसके troubleshooting के बारे में जानते हैं आज हम लेकर रहा है आपके लिए Laurel Multipurpose WordPress Theme Laurel Theme 2020 में ही आया है और इसके regular updates भी आ रहे हैं basically यह o-commerce के लिए बनाए गया है तो swap options इसमें काफे अच्छे हैं Laurel WordPress Theme Unique Design, Amazing Speed, Fast and Reliable Support यह challenge है यह इसके home pages 12 दिये गये हैं Ultimate Mega Menu तो यह हम इसके demo को देखते हैं यह है Laurel का landing और इसके अंदर यह demo pages medical watch underwear jewelry furniture decor organic foods auto parts electronic and tech demo Motorbikes, Babies & Mom Homes, Leather Store, Fashion 2, Fashion 1, Beauty & Cosmetic Demo हम Default Fashion Demo 1 को देख लेते हैं और इस पर Newsletter subscription option भी है इसका slider काफे संदर है बिल्कुल अस्टेनिंग, clean सा look दिया गया है इस theme में बहुत एक अबसूरत theme है new & model, clean social media इसके left panel में दिये है तो आएए इस्टॉल करते हैं हम Laurel WordPress theme जो कि Laurel Multi-Purpose WooCommerce theme है हमारे पास है WordPress का fresh installation इसमें default theme 2020 इस्टॉल है और हमारे पास है Laurel theme pack उसमें में मिलता है assets अब्स प्रेमिडेटा, under plugins Laurel Studio और कुछ अनने plugin theme files Laurel J, Laurel Child तो start करते हैं इस्टॉलेशन WordPress panel में जा है Appearance, theme Add new Upload theme, browse Laurel theme files Laurel.chip या सीजर सर्वर पे समय बचाने के लिए मैं सीदह सर्वर पे अप्लोड कर दे रहा हूँ WP content, themes Laurel zip काफी हलकी फुलकी सी lightweight theme pack है 2.17NMB की तो ये within a minute upload हो जाएगा Laurel zip upload हो चुका Extract कर ले Laurel zip को delete कर ले हम इसके जगत नहीं है हमारे पस Laurel folder आ चुका है theme folder के अंदर WordPress panel के themes में जाए Laurel आ चुका है theme details देख ले Laurel version 1.0.7 Laurel multipurpose WooCommerce theme activate कर ले activate करते ही हमारे को next necessary plugins installation का instruction आता है begin installing plugins इतने भी रिक्वाइट से हैं सबसे पहले वो कर लें एक्टिवेट एलिमेंटर लाई स्टूडियो कोर किसी भी थीम को चलाने के लिए अगर वो प्रवाइड है तो लाई स्टूडियो कोर यह एलिमेंटर का डिफोर्ट स्क्रीन है वापिस प्लगिन पर जाना प्रेंगा लाई स्टूडियो कोर लाईस्टूडियो को लेडार लाईस्टूडर Light Builder Light Studio Headed Builder Activate Light Studio Core किसी भी से Activate नहीं हो और इसे देख लेते हैं वो अप्डेट था header builder का भी अप्डेट है तो भी हम कर ले थे header builder activate contact form 7 install activate contact form 7 invite to market की जो इतनी है लारेल पैकेज डेमो डेटा यह हमें जरूत पड़ेगी डेमो डेटा के लिए इसे इंशाल कर लें कि अप्रश में पूमर्शत जगा हमें कि अप्रिघ हमें उन्हार मॉंठार कि न्पन हंसी दिए प्रिशय्ण मॉझार कि अप्रिव्दिर कि शड़ हम्याब और यह क законч beneath दार्यर पेकेज देमो डेटा का एक्टिवेट कर ले, स्लाइडर रेविल्यूशन इंस्टॉल कर ले, स्लाइडर रेविल्यूशन एक्टिवेट कर ले, ओकमर्स की ये तो थीमी है तो ओकमर्स का में इस्टॉल करनाई है, हम इस्टॉल कर रहे हैं, लॉर्यल मुल्टि पर्पर्पस, ओकमर्स थीम, ओकमर्स इंस्टॉल हो गया, इसे एक बेसिक सेटिंग करनी होती है, ओकमर्स इंस्टॉल करने के बाद, ओकर लेते हैं, ओकमर्स की बेसिक सेटिंग पर चला जाएगा, ओकमर्स की बेसिक सेटिंग पर चला जाएगा, आप एक्चाल डाकर देर लें, मैं देमो के लिए इसा फिल्स फिल कर रहा हूँ, लारियल थीम के साथ, हमें चलना है, हमने सारे प्लग इन्स और, ओकमर्स इस्टॉल कर लिया है, तो अब हम टेमो डेटा इंपोर्ट करने की और बढ़ सकते हैं, अभी हमारे वेबसाइट के सिती कुछ ऐसी है, लारियल थीम इस्टॉल हो चुका है, थीम उपसंस में जाए, अपेरेंस के अंदर दिया हुआ है, अब बढ़ स्टॉल्स के अंदर दिया हुआ है, तो तो तूल्स के अंदर जाए, और ये सारे उपसंस जो भी पसंद हैं, हमें लेने होंगे, हमने देमो फैशन वन चुना था, पिस देख लेते हैं, देमो फैशन हमने वन चुना है, तो हम यहां से भी देमो फैशन वन चुनते हैं, स्टार्ट इंपूर्ट, इंपूर्ट डेमो फैंटेंट, ओके, थोड़ा टाइम लगता है इस पर, क्योंकि मेडिया फैल्स भी इंपूर्ट होने होते हैं, ओपर स्टेटस अप्डेट आ रहा है, प्रेशन रखें, और पेज को रिप्रेश्ट ना करें, इंपूर्ट कम्प्लीट होने के बाद, यह कंफर्मेंशन स्क्रीन आ जाएगी, सारा इंपूर्ट सक्सेस्पुल हर चुके हैं, एक्टिब डेमो सक्सेस, और हम अपनी वेबसाइट को देख सकते हैं, जी हाँ, Laurel, Laurel WordPress Theme, हमने इंस्टॉल कर लिया है, और डेमो को इंपूर्ट कर चुके हैं, जो लेयाउट हमने देखा था, मेर्कल वह लेयाउट है हमारे पास अब, पेज के सारे elements आ चुके हैं, और हम कुछ, पेजिस को भी देख लेते हैं, बहुत हे इस्टनिंग रुप दिया गया इस वेबसाइट को, इस तरह से हमारा Laurel WordPress Theme, Multipurpose WooCommerce Theme, इस्टॉल हो चुका है, तो आएए हम इसके अब Theme पैनल का भी एक पर overview कर लें, पर दिया है, Theme Options आपेरिंस के अंतर दिया हुआ है, यहां से आप अपनी वेबसाइट की, रेश्ट आप सेटी और कुस्टमाइजिशन कर सकते हैं, तो देखें क्या क्या है, General Options, Web Icon, Logo Colors, Preload, Typography, Header, कई सारे options हैं, Header के तो, Page Heated Bar, PredCumbs, Global Page Post, Single Post, Single Product, Single Product, SportCommerce, Sidebars, Footer, Blog, Shop, Portfolio, 404, Social Media, Additional Code, New Idilator, Pop-Up, Extension और यह सारी चीज़े हैं, तो हमने इंस्टॉल कर लिया है, Loral Multipurpose WooCommerce Theme को, हमारी वेबसाइट तयार है कस्टमाइजिशन के लिए, और अगर आपको इस वेबसाइट के Installation, Lemon Import, या और कोई प्रव्डमाती है, तो अब हमारे को Comment Box में लिखें, हम आपकी जरूर सहायता गरेंगे, देखते रहेए WordPress Theme Channel, हम बहुत अच्छे अच्छे Theme लेकर आपके लिए आने वाले हैं, वाच्छे